हाय हेलो बच्चों, मैं हूं हेमंत शर्मा, आपका स्वागत करते हैं यूट्यूब चैनल Paper Hacker पे बच्चों। तो बच्चों देखेंगे आज की इस वीडियो में, ठीक है, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए क्या लेके आए हैं उसको बताते हैं बच्चों। तो आज की इस वीडियो में बच्चों हम आपके लिए Bsc पार्ट 2nd year का, ठीक है, Bsc पार्ट 2nd year का बच्चों Physics का पेपर लेके आए हैं, ठीक है बच्चों, Physics का पेपर लेके आए हैं जो कि 3rd पेपर है, ठीक है, Physics का 3rd पेपर लेके आए हैं। और इसमें हम आपके लिए बता दें पूरा की पूरा जो है ऑब्जेक्टिव पेपर है, MCQ पे क्वेश्चन है, ठीक है बच्चों। तो लास्ट तक पूरा वीडियो को देखिएगा, वीडियो को देखने के बाद में इसको समझिएगा, वेरी वेरी Important Question लाए हैं, ठीक है। तो लास्ट तक पूरी वीडियो को देखिएगा। और बच्चों आपके लिए एक बात बता दें, इसकी जो पीडीएफ है वो हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है, वहाँ से आप पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है बच्चों। और बच्चों अगर आप हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो जल्द से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, जो कि हमारी आने वाली वीडियोज़ एंड नोटिफिकेशन जो है वो आप तक सबसे पहले पहुंचे बच्चों, ठीक है। और बच्चों लास्ट तक पूरी वीडियो को देखिएगा, बड़ी मज़ेदार वीडियो रहने वाली है। और एक खास बात आपके लिए बता दें, ये Bsc पार्ट 3rd year का Physics का जो 3rd पेपर है, सॉरी Physics, Physics का जो सेकंड 3rd पेपर है ब-, बच्चों Bsc पार्ट 2nd year वालों के लिए, तो इसमें हम आपके लिए बता दें फर्स्ट और सेकंड यूनिट जो है वो हम अपनी वीडियो भाग फर्स्ट में करवाने वाले हैं, और 3rd और फोर्थ यूनिट जो है वो वीडियो भाग 2 में करवाएंगे, ठीक है। तो बच्चों वीडियो भाग फर्स्ट है, ये कौन सा है बच्चों, ये वीडियो भाग फर्स्ट है, वीडियो भाग फर्स्ट है। वीडियो भाग फर्स्ट में बच्चों हम आपके लिए बता दें फर्स्ट और सेकंड यूनिट करवाने वाले हैं। कौन सी? फर्स्ट और सेकंड यूनिट करवाने वाले हैं। तो इसमें देखते हैं फर्स्ट यूनिट की तरफ बढ़ते हैं। फर्स्ट यूनिट की तरफ बढ़ने से पहले जल्दी से क्लास को शेयर करेंगे सभी बच्चे, जल्दी से क्लास को शेयर करेंगे। फर्स्ट यूनिट हमारे आपकी स्क्रीन पे आ गई है, तो देखेंगे इसमें दिया क्या है। तो इसमें दिया है प्रत्येक प्रश्न के 4 विकल्प दिए गए हैं, जिनमें से केवल विकल्प सही है, सही विकल्प चुनकर लिखिए, यानी कि जिसमें से केवल, जिनमें से केवल एक विकल्प सही है, ठीक है, जिनमें से केवल एक विकल्प सही है और विकल्प को सही करके छांट कर लिखना है। तो देखेंगे पहला क्वेश्चन हमारा क्या दिया है। पहला क्वेश्चन दिया है इलेक्ट्रॉन तरंग व्यवहार दर्शाते हैं क्योंकि, तो इलेक्ट्रॉन तरंग व्यवहार दर्शाते हैं क्यों दर्शाते हैं, तो जल्दी से देखेंगे कौन सा ऑप्शन रहेगा इसमें, जल्दी से देखेंगे। तो देख सकते हैं इसमें जो हमारा ऑप्शन रहेगा वो क्या रहेगा बच्चों, ऑप्शन नंबर आ, ठीक है, एक क्रिस्टल से विवर्तित हो जाते हैं, ये हमारा राइट आंसर रहेगा, ऑप्शन नंबर आ, ऑप्शन नंबर आ हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है बच्चों। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारी स्क्रीन पे, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आपकी स्क्रीन पे क्या दिया है, दिया है हाइजेनबर्ग के अनिश्चितता सिद्धांत के अनुसार, हाइजेनबर्ग के अनिश्चितता सिद्धांत के अनुसार क्या ऑप्शन होगा इसमें से, चार ऑप्शन दिए हैं आपके सामने, राइट आंसर कौन सा रहेगा जल्दी से करेंगे।
तो देखेंगे बच्चों राइट आंसर जो होगा वो हमारा क्या होगा, ऑप्शन नंबर बा हमारा राइट होगा। D x into D P बड़ा है किससे, एच से, ये हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बा। ठीक है, अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, अनिश्चितता सिद्धांत के अनुसार असत्य कथन है। असत्य कथन कौन सा है, इसमें से राइट आंसर कौन सा होगा हमारा, इसमें से हमारा राइट आंसर कौन सा होगा, देख लेते हैं। हमारा जो इसमें राइट आंसर होगा वो क्या होगा, ऑप्शन नंबर द हमारा राइट होगा। Delta M into delta V बड़ा है किससे, एच से, ये हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर द। ठीक है, अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, डेविसन जर्मन प्रयोग पुष्टि करता है, जल्दी से बताएंगे इसमें राइट आंसर कौन सा रहेगा, इसमें से राइट आंसर हमारा कौन सा रहेगा, तो देखेंगे इसमें जो हमारा राइट आंसर रहेगा बच्चों वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर द कण की तरंग प्रकृति की, ये हमारा राइट आंसर रहेगा। कण की तरंग प्रकृति की, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर द। ठीक है बच्चों, अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा दिया है, किसी सूक्ष्मदर्शी की विभेदन सीमा five into ten to power minus three metre है, इससे किसी गतिमान इलेक्ट्रॉन को देखा जाता है, इलेक्ट्रॉन की स्थिति की अधिकतम अनिश्चितता होगी, तो अधिकतम अनिश्चितता होगी कितनी होगी जल्दी से बताएंगे। तो देखेंगे बच्चों राइट आंसर सब जल्दी से देखेंगे कौन सा रहने वाला है। तो देखेंगे इसकी जो राइट आंसर रहने वाला है वो क्या हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बा। ठीक है, five into ten to power minus three metre, five into ten to power minus three metre, ये हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बा। ठीक है, अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, हाइजेनबर्ग का अनिश्चितता का सिद्धांत है, हाइजेनबर्ग का अनिश्चितता का सिद्धांत है, तो इसमें से राइट आंसर कौन सा रहेगा हमारा, चार ऑप्शन दिए हैं, राइट आंसर कौन सा रहने वाला है जल्दी से देखेंगे। तो देखेंगे इसमें जो हमारा राइट आंसर होगा बच्चों वो क्या रहने वाला है, ऑप्शन नंबर सा हमारा राइट रहने वाला है। D P into D x बड़ा है एच अपॉन फोर पाई से, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सा। ठीक है, अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आपकी स्क्रीन पे क्या रहने वाला है बच्चों, देखेंगे क्या दिया है, प्रकाश की प्रकृति है, तो प्रकाश की प्रकृति कैसी है जल्दी से बताएंगे। राइट आंसर क्या होगा इसका, प्रकाश की प्रकृति है, कैसी है प्रकृति, तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर होगा, ठीक है बच्चों, इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, ऑप्शन नंबर द. ठीक है, ऑप्शन नंबर द हमारा राइट होगा, द्वैती प्रकृति, द्वैती प्रकृति ये हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर द. ठीक है, अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, द्रव्य तरंगे हैं, द्रव्य तरंगे हैं, तो इसमें राइट आंसर कौन सा रहने वाला है, इसमें राइट आंसर कौन सा रहने वाला है बच्चों, तो जल्दी से देखेंगे, जल्दी से बताएंगे। तो देखेंगे इसमें जो हमारा राइट आंसर रहेगा बच्चों वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर द हमारा राइट रहेगा। प्रायिकता तरंगे, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर द। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रकाश वैद्युत प्रभाव के लिए आपतित प्रकाश का क्षेत्र होना चाहिए, कैसा होना चाहिए, कैसा होना चाहिए बच्चों, देखेंगे राइट आंसर कौन सा रहेगा इसमें।
तो देखेंगे इसमें जो राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा हमारा ऑप्शन नंबर सा, नीला या परावैगनी, नीला या परावैगनी, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, एक प्रोटॉन तथा एक अल्फा कण की डी ब्रोगली तरंग दैर्ध्य समान है, उनके वेगों के वेगों में अनुपात है, तो उनके वेगों का अनुपात कितना होता है, जल्दी से बताएंगे सभी बच्चे। राइट आंसर कौन सा रहने वाला है इसमें से? तो इसमें देखेंगे राइट आंसर जो होगा वो क्या होगा, ऑप्शन नंबर ब, ठीक है, फोर अनुपात वन, फोर अनुपात वन ये हमारा राइट आंसर होगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, ई गतिज ऊर्जा रखने वाले एम द्रव्यमान के कण के साथ संबद्ध डी ब्रोगली तरंग दैर्ध्य होगी, ये हमारा राइट आंसर कौन सा रहने वाला है इसमें? जल्दी से देखेंगे बच्चे, सभी बच्चे बताएंगे राइट आंसर कौन सा रहेगा इसमें। तो देखेंगे इसमें जो हमारा राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर बा, ठीक है, H upon under root two M E, H upon under root two M E, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहने वाला है हमारा आपकी स्क्रीन पे, बी वोल्ट विभवांतर से त्वरित इलेक्ट्रॉनों से संबंधित डी ब्रोगली तरंग दैर्ध्य होती है, तो इसमें राइट आंसर कौन सा रहेगा, जल्दी से बताएंगे, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसमें से कौन सा रहेगा। तो देखेंगे बच्चों इसमें जो राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा हमारा ऑप्शन नंबर आ, ठीक है, अंडर रूट एक सौ पचास upon V angstrom, under root एक सौ पचास अपॉइंट we angstrom, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आ, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी गतिशील कण की डी ब्रोगली तरंग दैर्ध्य होती है, किसी गतिशील कण की डी ब्रोगली तरंग दैर्ध्य होती है, तो इसमें राइट आंसर कौन सा रहेगा बच्चों, जल्दी से बताएंगे, जल्दी से बताएंगे बच्चों इसमें राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है। तो देखेंगे इसमें जो हमारा राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर बा, H upon P, H upon P हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या रहने वाला है आपकी स्क्रीन पे दिया है, निम्नलिखित में से फोटॉन के लिए कौन सा कथन असत्य है, निम्नलिखित में से फोटॉन के लिए कौन सा कथन असत्य है, तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर कौन सा होगा इसमें। तो देखेंगे इसमें जो राइट आंसर होगा वह क्या होगा हमारा ऑप्शन नंबर दा, ठीक है, फोटॉन कोई दाब नहीं लगाता है, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर दा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, we आवृत्ति का प्रकाश you zero sorry you आवृत्ति का प्रकाश you zero Delhi आवृत्ति के पदार्थ पर आपतित होता है, यदि यू बड़ा है बड़ा है you zero से you zero हो तो पदार्थ से उत्सर्जित इलेक्ट्रॉन की गतिज ऊर्जा होगी। तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसमें से कौन सा होगा, राइट आंसर इसमें से कौन सा होगा। तो देखेंगे इसमें जो हमारा राइट आंसर होगा वो क्या होगा, ऑप्शन नंबर आर, ठीक है, एच ब्रैकेट में you minus you zero, ये हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर आर, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, हाइजेनबर्ग के अनिश्चितता सिद्धांत से सही संबंध है, तो जल्दी से बताएंगे इसमें राइट आंसर कौन सा रहने वाला है हमारा।
इसमें हमारा राइट आंसर कौन सा रहने वाला है बच्चों? तो ऑप्शन नंबर द हमारा राइट रहेगा, उपयुक्त सभी, ठीक है, उपयुक्त सभी, आ, वा और सा, ये तीनों रहेंगे तो उपयुक्त सभी हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर द, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है आपकी स्क्रीन पे, एक इलेक्ट्रॉन की स्थिति में अनिश्चितता एक म्यू एम है, उसके वेग में कम से कम अनिश्चितता होगी, तो उसके वेग में कम से कम अनिश्चितता कितनी होगी, जल्दी से बताएंगे। राइट आंसर कौन सा रहेगा इसमें, इसमें राइट आंसर कौन सा रहेगा बच्चों? तो इसमें जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा हमारा ऑप्शन नंबर आ, ठीक है, ऑप्शन नंबर आ हमारा राइट रहेगा। समानुपाती ten to power four metre प्रति सेकंड, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आ, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, प्रकाश वैद्युत प्रभाव की खोज की थी, प्रकाश वैद्युत प्रभाव की खोज की थी, किसने की थी, जल्दी से बताएंगे। राइट आंसर इसका क्या रहेगा, तो देखेंगे ऑप्शन नंबर बा हमारा राइट आंसर रहेगा, लेनार्ड ने की थी। किसने की थी? लेनार्ड ने की थी, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, एक फोटोन की ऊर्जा होती है, एक फोटोन की ऊर्जा होती है तो कितनी होती है, जल्दी से जवाब देंगे सभी बच्चे। एक फोटोन की ऊर्जा होती है, देखेंगे ऑप्शन नंबर बा हमारा राइट आंसर रहेगा, एच यू, एच यू हमारा राइट आंसर रहेगा, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, प्लांक नियतांक एच का मात्रक होता है, प्लांक नियतांक एच का मात्रक होता है, तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर क्या रहेगा। देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा बच्चों वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर बा, ऑप्शन नंबर बा इसका राइट आंसर रहेगा। ऊर्जा इंटू समय, ऊर्जा इंटू समय, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, कॉम्पटन प्रकीर्णन में फाई इक्वल टू साठ डिग्री के लिए कॉम्पटन विस्थापन डेल्टा लैम्डा का मान होता है, तो डेल्टा लैम्डा का मान होता है कितना होता है, जल्दी से बताएंगे। राइट आंसर इसमें से कौन सा रहेगा, जल्दी से बताएंगे सभी बच्चे। तो देखेंगे इसमें जो राइट आंसर रहेगा बच्चों, ठीक है, इसमें जो हमारा राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा, वह रहेगा हमारा ऑप्शन नंबर सात, ठीक है। क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर सात रहेगा, zero point zero one two two angstrom, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सात, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, कॉम्पटन विस्थापन निर्भर नहीं करता, कॉम्पटन विस्थापन निर्भर नहीं करता है, तो जल्दी से बताएंगे कौन सा ऑप्शन होगा इसमें से, किस पर निर्भर नहीं करता है बच्चों। तो बच्चों देखेंगे इसमें जो हमारा ऑप्शन होगा, हमारा जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, ऑप्शन नंबर द, पदार्थ की प्रकृति तथा आपतित विकिरण की आवृत्ति दोनों पर, ये हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर द, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, कॉम्पटन विस्थापन निर्भर करता है, तो कॉम्पटन विस्थापन निर्भर करता है किस पर निर्भर करता है, जल्दी से बताएंगे। इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है बच्चों, तो ऑप्शन नंबर आ इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है बच्चों, ऑप्शन नंबर आ इसका राइट आंसर रहेगा, प्रकीर्णन कोण पर निर्भर करता है। किस पर निर्भर करता है? प्रकीर्णन कोण पर निर्भर करता है, ये हमारा राइट आंसर रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है हमारा आपकी स्क्रीन पे, किसी धातु के लिए प्रकाश वैद्युत देहली तरंग दैर्ध्य पाँच हजार एंगस्ट्रॉन है, उस इसके लिए कार्यफलन है। तो इसके लिए कार्यफलन कितना है जल्दी से बताएंगे। इसका राइट आंसर कौन सा रहेगा बच्चों? इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है, क्या रहने वाला है? तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वह रहेगा हमारा ऑप्शन नंबर सात, two point four eight electron volt, two point four eight electron volt ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सात, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, एक प्रकाश सुग्राही तल की देहली आवृत्ति बावन सौ एंगस्ट्रॉन है, प्रकाश वैद्युत प्रभाव संभव है। तो इसमें राइट आंसर कौन सा रहने वाला है? चार ऑप्शन दिए हैं, चार में से राइट आंसर कौन सा रहेगा देखेंगे सभी बच्चे। तो देखेंगे इसमें जो हमारा राइट आंसर रहने वाला है वो क्या है, ऑप्शन नंबर आ, नीले प्रकाश से, ठीक है, नीले प्रकाश से ही हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है बच्चों। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कॉम्पटन प्रभाव संबंधित है। तो कॉम्पटन प्रभाव संबंधित है किससे है, जल्दी से देखेंगे इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है बच्चों। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहने वाला है बच्चों वो क्या है हमारा ऑप्शन नंबर द, एक्स किरणों से। किससे संबंधित है? एक्स किरणों से संबंधित है, तो हमारा राइट आंसर क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर द रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन के हमारे क्या रहने वाला है आपकी स्क्रीन पे, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दिया है प्लांक नियतांक एच का मात्रक होता है, प्लांक नियतांक एच का मात्रक होता है तो कौन सा होता है, जल्दी से देखेंगे सभी बच्चे। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, ऑप्शन नंबर द होगा, कोणीय संवेग का, कोणीय संवेग का ही हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर द. अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रकाश वैद्युत प्रभाव की व्याख्या की, प्रकाश वैद्युत प्रभाव की व्याख्या की, तो किसने की थी व्याख्या इसकी? राइट आंसर इसका क्या होगा, तो ऑप्शन नंबर बाईस का राइट आंसर होगा, आइंस्टीन ने की थी। किसने की थी? आइंस्टीन ने की थी, ये हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, फोटोन का विराम द्रव्यमान होता है, फोटोन का विराम द्रव्यमान होता है, तो राइट आंसर क्या होगा इसका, इसका राइट आंसर क्या होगा बच्चों? तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, ऑप्शन नंबर बा हमारा राइट आंसर होगा, शून्य, शून्य हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, एक फोटोन का संवेग होता है, एक फोटोन का संवेग होता है, तो एक फोटोन का संवेग कितना होता है जल्दी से बताएंगे। देखेंगे सभी बच्चे इसमें हमारा राइट आंसर कौन सा रहेगा, तो ऑप्शन नंबर बा हमारा राइट रहेगा, H upon lambda, H upon lambda हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, इलेक्ट्रॉन के लिए कॉम्पटन विस्थापन का अधिकतम मान, तो इसमें राइट आंसर कौन सा रहने वाला है बच्चों, जल्दी से देखेंगे सभी बच्चे इसमें से राइट आंसर हमारा कौन सा रहेगा। तो राइट आंसर जो रहेगा बच्चों वो हमारा क्या रहने वाला है, ऑप्शन नंबर आ रहने वाला है, zero point zero four eight four angstrom, ठीक है, zero point zero four eight four angstrom ये हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्या कॉम्पटन प्रभाव दृश्य प्रकाश के लिए प्रायोगिक रूप से देखा जा सकता है? जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका क्या रहेगा, इसका राइट आंसर क्या रहेगा बच्चों?
तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर बा, नहीं देखा जा सकता, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बा, नहीं, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है अधिकतम कॉम्पटन विस्थापन है, अधिकतम कॉम्पटन विस्थापन है, तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा बच्चों, इसका राइट आंसर क्या रहेगा जल्दी से देखेंगे। तो ऑप्शन नंबर बा इसका राइट रहेगा, ठीक है, two H upon M C, two H upon M C हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बा हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है बच्चों। तो अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या रह सकता है, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कॉम्पटन शिफ्ट को निम्न प्रकार प्रदर्शित किया जाता है, तो इसमें राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है बच्चों, जल्दी से देखेंगे, सभी बच्चे बताएंगे। तो देखेंगे इसमें जो हमारा राइट आंसर रहने वाला है भाई क्या है बच्चों, ऑप्शन नंबर बा, ठीक है, D lambda equal to H upon mu M zero C bracket में वन माइनस कॉस थीटा, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बा, ऑप्शन नंबर बा हमारा राइट रहेगा, ठीक है बच्चों। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, कोणीय आघूर्ण एवं कोणीय विस्थापन के लिए अनिश्चितता सिद्धांत की निश्चित अवधारणा है, तो इसमें राइट आंसर क्या रहेगा हमारा, इसमें राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है बच्चों, तो देखेंगे इसमें जो हमारा राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर सा रहेगा, delta J into delta phi बड़ा है किससे, एच अपॉन टू से, तो हमारा राइट आंसर ऑप्शन नंबर सा रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी धातु का कार्यफलन 1.24 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है तो सीमित तरंग दैर्ध्य होगी, तो सीमित तरंग दैर्ध्य कितनी होगी जल्दी से बताएंगे, राइट आंसर इसका क्या रहेगा बच्चों, तो ऑप्शन नंबर द इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है, क्या रहेगा ऑप्शन नंबर द, दस हजार एंगस्ट्रॉन, ये हमारा राइट आंसर रहेगा, दस हजार एंगस्ट्रॉन हमारा राइट आंसर रहेगा। तो देखते हैं अब बढ़ते हैं सेकंड यूनिट की तरफ बच्चों। तो हम पहले ही आपको बता चुके हैं कि फर्स्ट और सेकंड यूनिट जो है वो हम भाग फर्स्ट में करवाने वाले हैं, वीडियो भाग फर्स्ट में करवाने वाले हैं। तो ये सेकंड यूनिट रही, और सेकंड यूनिट को करने से पहले जल्दी से क्लास को शेयर करेंगे सभी बच्चे, जल्दी से एक बार जल्दी से क्लास को शेयर कर देंगे और वीडियो को लाइक कर देंगे। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें बच्चों, ठीक है। साथ साथ में वीडियो को लाइक भी करते रहें, शेयर भी करते रहें। और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, जो कि हमारी आने वाली वीडियोस और नोटिफिकेशन जो है वो आप तक सबसे पहले पहुंचे बच्चों, ठीक है। और बच्चों एक बात बता दें, इसकी जो पीडीएफ है वो हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है, आप वहां से पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं, पीडीएफ को डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं, ठीक है बच्चों। तो देखते हैं नेक्स्ट यूनिट में हमारा पहला क्वेश्चन क्या दिया है। क्वेश्चन दिया है साई के सामान्यीकरण के लिए समाकलन समाकलन साई साई स्टार डीएक्स का मान होता है, कितना होता है जल्दी से बताएंगे। राइट आंसर इसका क्या रहेगा, इसका राइट आंसर क्या रहेगा बच्चों, तो देख रहे हैं इसका आंसर जो हमारा रहने वाला है वो क्या रहने वाला है, ऑप्शन नंबर आ, एक रहने वाला है।
एक आंसर रहने वाला है, ऑप्शन नंबर आ हमारा राइट रहेगा। फिर दिया है, एक बक्से में निहित मुक्त कण में ऊर्जा लाक्षणिक मान होता है। ऊर्जा लाक्षणिक मान होता है, तो जल्दी से बताएंगे इसमें राइट आंसर कौन सा रहेगा हमारा। इसमें हमारा राइट आंसर कौन सा रहेगा बच्चों? तो ऑप्शन नंबर बा हमारा राइट रहेगा, विविक्त। विविक्त हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, एम द्रव्यमान का एक कण एल लंबाई के बॉक्स में बंद है, तो उस कण की विवक्त विविक्त ऊर्जा ई एन होगी, तो कितनी होगी, ई एन कितनी होगी, जल्दी से बताएंगे। राइट आंसर इसका क्या रहेगा, इसका राइट आंसर क्या रहेगा बच्चों? तो बच्चों देखते हैं इसका जो राइट आंसर रहने वाला है वो क्या रहने वाला है हमारा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है। N square H square upon eight M L square, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बा। ऑप्शन नंबर बा हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है बच्चों। अगला देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या रहने वाला है वो देखते हैं। एक बंद बक्से में बंद कण की न्यूनतम ऊर्जा होती है। एक बंद बक्से में बंद कण की न्यूनतम ऊर्जा होती है तो कितनी होती है, इसको बताएंगे, सभी बच्चे बताएंगे इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है। सभी बच्चे बताएंगे इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहने वाला है वो क्या हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर आ, ठीक है, ऑप्शन नंबर आ हो जाएगा। E minute equal to H square upon eight M L square, ये हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर आ, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। कला वेग तथा समूह वेग में संबंध है। कला वेग तथा समूह वेग में संबंध है, तो इससे राइट आंसर कौन सा रहने वाला है, इसमें राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है बच्चों, सभी बच्चे बताएंगे राइट आंसर इसका क्या रहेगा। तो देखते हैं इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर बा, B P into V G equal to C square, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, एक कण का समय निर्भर तरंग फलन होता है, ठीक है, एक कण का समय निर्भर तरंग फलन होता है, तो जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर कौन सा रहेगा। सभी बच्चे राइट आंसर बताएंगे, राइट आंसर इसका क्या रहने वाला है तो देखेंगे राइट आंसर जो रहेगा वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर सात, सम्मिश्र राशि, सम्मिश्र राशि इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सात, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, संवेग के लिए क्वांटम यांत्रिकीय संकारक है, तो इसमें राइट आंसर कौन सा रहने वाला है, चार ऑप्शन दिए हैं, राइट आंसर कौन सा रहने वाला है जल्दी से देखेंगे। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर वा, ठीक है, minus I H delta, minus I H delta ही हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बा, ऑप्शन नंबर बा हमारा राइट रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, गतिज ऊर्जा टी का ऑपरेटर है, गतिज ऊर्जा टी का ऑपरेटर है तो कौन है, राइट आंसर इसमें से क्या रहेगा, इसमें से राइट आंसर कौन सा रहने वाला है बच्चों, तो देखेंगे इसमें जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर सा, minus H upon two M delta square, minus H upon two M delta square, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सा, ठीक है। तो अगला देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, दिया है सही संबंध है, सही संबंध है, तो जल्दी से बताएंगे सही संबंध है किससे, राइट आंसर क्या रहेगा इसका, तो देखेंगे बच्चों इसका जो राइट आंसर रहने वाला है वो क्या है, ऑप्शन नंबर the, B G equal to delta D omega upon D K, D omega upon D K, ये हमारा राइट आंसर रहेगा। B G equal to D D omega upon D K, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर दा, ठीक है बच्चों। अगला देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दिया है बच्चों तरंग, ठीक है, तरंग फलन रखता, ठीक है, तो तरंग फलन रखता है तो ये हमारा कौन सा ऑप्शन रहने वाला है इसमें, तरंग फलन रखता है, तो इसमें राइट आंसर कौन सा रहने वाला है बच्चों, देखेंगे जल्दी से सभी बच्चे। तो देखेंगे इसमें जो हमारा राइट आंसर रहेगा वही क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर दा रहेगा, परिमित सतत व एकक मान, परिमित कामा सतत व एकक मान, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर दा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, हाइड्रोजन परमाणु की स्थितिज ऊर्जा का प्रत्यास्था मान होता है, प्रत्याशा मान होता है, तो इसका मान क्या रहेगा, इसका राइट आंसर क्या रहेगा बच्चों, सभी देखेंगे राइट आंसर इसमें हमारा क्या रहने वाला है, तो देखेंगे ऑप्शन नंबर दा हमारा राइट आंसर रहने वाला है, minus twenty seven point two electron volt, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर दा, ऑप्शन नंबर दा हमारा राइट रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, सही संबंध है, सही संबंध है, तो सही संबंध किसका है जल्दी से बताएंगे, इसमें से राइट आंसर कौन सा रहेगा हमारा, इसमें से राइट आंसर कौन सा रहेगा, तो देखेंगे बच्चों इसमें जो हमारा राइट आंसर रहने वाला है वो क्या रहने वाला है, ऑप्शन नंबर सात, H cap psi equal to I H rho psi upon rho T, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सात, ठीक है, ऑप्शन नंबर सात हमारा राइट आंसर रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, संपूर्ण ऊर्जा ई का ऑपरेटर, संपूर्ण ऊर्जा ई का ऑपरेटर है, ये हमारा राइट आंसर इसमें से कौन सा रहने वाला है, इसमें से हमारा राइट आंसर कौन सा रहने वाला है बच्चों, जल्दी से देखेंगे। तो इसमें जो हमारा राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर बा, ठीक है, minus H square upon two M delta square plus V, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बा हमारा राइट रहेगा, ठीक है बच्चों। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, श्रोडिंजर समीकरण प्रदर्शित होती है, श्रोडिंजर समीकरण प्रदर्शित होती है, तो इसमें हमारा राइट आंसर कौन सा रहने वाला है बच्चों, जल्दी से देखेंगे। तो इसमें हमारा जो राइट आंसर रहेगा भाई क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर सा रहेगा, एच ब्रैकेट में psi minus E psi equal to zero, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहने वाला है बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन रहने वाला है, यदि psi equal to A E minus alpha X square upon two एक प्रसामान्यीकृत तरंग फलन है तो ए का मान, तो ए का मान ज्ञात करना है, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका क्या रहेगा बच्चों, इसका बच्चों राइट आंसर क्या रहने वाला है, तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहने वाला है भाई हमारा क्या होगा, ऑप्शन नंबर सा होगा, ब्रैकेट में अल्फा अपॉन पाई का होल पावर वन अपॉन फोर, ठीक है, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सात, ठीक है। यदि अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यदि एक विमीय बॉक्स में कण की निम्नतम आइगन अवस्था n बराबर वन में ऊर्जा E हो तो इसकी n बराबर फोर अवस्था में ऊर्जा होगी। जल्दी से बताएंगे राइट आंसर क्या रहेगा, राइट आंसर क्या रहेगा बच्चों, तो देखते हैं इसका जो राइट आंसर रहने वाला है बच्चों, ठीक है, इसका जो राइट आंसर रहने वाला है क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सा हो जाएगा। सिक्सटीन इलेक्ट्रॉन ये हमारा राइट आंसर होगा, सोलह इलेक्ट्रॉन ये हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सात, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या देखते हैं? नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दिया है, तरंग सिद्धांत में एक विमीय रेखीय आवृत्ति दोलित्र के लिए शून्य बिंदु ऊर्जा का मान है। तो इसमें से राइट आंसर क्या होगा बच्चों? इसमें से राइट हमारा क्या रहने वाला है आंसर? तो देखेंगे इसमें जो हमारा राइट आंसर रहने वाला है वो क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सात, H V U upon two, H U upon two ये हमारा राइट आंसर आएगा ऑप्शन नंबर सात, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, एक इलेक्ट्रॉनिक संक्रमण में ऊर्जा अंतर का मान होता है लगभग कितना होता है? लगभग जल्दी से बताएंगे सभी बच्चे, बताएंगे लगभग आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है। तो देखेंगे इसमें जो हमारा आंसर रहने वाला है वो क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर आ, पांच से दस इलेक्ट्रॉन वोल्ट, पांच से दस इलेक्ट्रॉन वोल्ट ये हमारा राइट आंसर आएगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, एक विभव सोपान की ऊंचाई V0 है तथा E छोटा है V0 का एक कण इस सोपान पर आपतित है, इसका संचरण गुणांक होगा, इसका संचरण गुणांक होगा तो कितना होगा इसका संचरण गुणांक? जल्दी से बताएंगे सभी बच्चे, राइट आंसर बताएंगे क्या रहने वाला है। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहने वाला है क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर आ, शून्य होगा। कितना होगा? शून्य होगा, ये हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर आ, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, मुक्त कण की स्थिति ऊर्जा होती है, मुक्त कण की स्थिति ऊर्जा होती है, तो राइट आंसर इसका क्या रहेगा? इसका राइट आंसर क्या रहेगा बच्चों? जल्दी से देखेंगे सभी बच्चे बताएंगे। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर होगा वह क्या होगा? ऑप्शन नंबर आ होगा, शून्य, शून्य हमारा राइट आंसर होगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, ऊर्जा का वह मान जिसके लिए श्रोडिंजर समीकरण हल की जा सकती है कहलाता है, क्या कहलाता है? जल्दी से बताएंगे क्या कहलाता है, राइट आंसर क्या रहेगा इसका। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर बारह रहेगा, ठीक है। आइगेन मान, आइगेन मान इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बारह, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, बोहर ने किस भौतिक राशि के क्वांटीकरण को प्रस्तावित किया था? यानी कि बोहर ने किस भौतिक राशि के क्वांटीकरण को प्रस्तावित किया था? तो राइट आंसर इसका क्या रहेगा? इसका राइट आंसर क्या रहेगा बच्चों? जल्दी से बताएंगे सभी बच्चे। तो ऑप्शन नंबर सा इसका राइट आंसर रहेगा बच्चों, ठीक है। ऑप्शन नंबर सा इसका राइट आंसर रहेगा कोणीय संवेग, कोणीय संवेग इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सात, ठीक है बच्चों। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहने वाला है हमारा आपकी स्क्रीन पे, यदि तरंग फलन psi equal to A sine pi x upon A bracket में E minus I E T upon H एक ए एक प्रसामान्यीकृत तरंग फलन है तो ए का मान होगा, तो ए का मान क्या होगा जल्दी से बताएंगे। राइट आंसर इसका क्या रहने वाला है बच्चों? जल्दी से बताएंगे सभी बच्चे, राइट आंसर इसका क्या रहेगा? तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा बच्चों वो क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर आ इसका राइट आंसर रहेगा, under root A upon two, under root A upon two हमारा राइट आंसर रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, रेखीय आवृत्ति दोलित्र के लिए ऊर्जा के आइगन मान होंगे, ऊर्जा के आइगन मान होंगे तो कौन से होगा? राइट आंसर इसमें से क्या रहेगा?
यहाँ दिया है, यहाँ क्या दिया है, एन बराबर zero comma one comma two comma three dot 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 तथा वी चिरसम्मत आवृत्ति है। तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर क्या रहेगा इसका। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा हमारा ऑप्शन नंबर आ, E N equal to bracket में ई प्लस वन बटा टू ब्रैकेट बाहर एच यू, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आ, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, बी वेग से गतिमान कण का कला वेग होगा, कला वेग होता है। तो जल्दी से राइट आंसर बताएंगे इसका, इसका राइट आंसर बताएंगे सभी बच्चे क्या रहने वाला है। तो देखते हैं इसमें जो हमारा राइट आंसर रहने वाला है बच्चों वो क्या है, ऑप्शन नंबर the C square upon B, C square upon B ये हमारा राइट आंसर रहने वाला है ऑप्शन नंबर द, ठीक है बच्चों, ऑप्शन नंबर बा हमारा राइट रहने वाला है, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हमारा, दो तरंग फलन साई एम ब्रैकेट में एक्स व साई एन ब्रैकेट में एक्स लांबिक होंगे यदि कैसा हो, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसमें से क्या होगा। इसमें से राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है, जल्दी से देखेंगे बच्चों। तो बच्चों देखेंगे इसका जो राइट आंसर हमारा रहने वाला है वो क्या है, ऑप्शन नंबर बारह, समाकलन साई स्टार एम ब्रैकेट में X psi N X D X equal to zero, जबकि एम आसमानुपाती एन है, ठीक है। तो ये हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बा हमारा राइट रहेगा, ठीक है बच्चों। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, सरल आवर्त दोलित्र की ऊर्जा आइगेन मान होंगे, जल्दी से बताएंगे इसमें राइट आंसर क्या रहेगा। इसमें राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है बच्चों, तो इसमें राइट आंसर बच्चों हमारा क्या रहने वाला है, ऑप्शन नंबर बा हमारा राइट आंसर रहने वाला है, E equal to B plus half यानी कि वन बटा टू एच यू जीरो, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है। ऑप्शन नंबर बा हमारा राइट आंसर रहेगा बच्चों, ठीक है। अगला देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, एक विमीय रेखीय आवृत्ति दोलित्र की कोणीय आवृत्ति four into ten to power twelve radian प्रति सेकंड है, दोलित्र की शून्य बिंदु ऊर्जा होगी। तो जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर क्या रहेगा, इसका राइट आंसर क्या रहेगा बच्चों, जल्दी से बताएंगे। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर बा one point three one two five into ten to power minus three electron volt, ये हमारा राइट आंसर रहेगा। ऑप्शन नंबर बा हमारा राइट रहने वाला है बच्चों, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं बच्चों, एक सरल रेखीय आवृत्ति दोलित्र की चिरसम्मत सीमाओं में पाए जाने की प्रायिकता होती है, तो इसमें कितना ऑप्शन रहेगा हमारा, जल्दी से देखेंगे बच्चों इसमें हमारा राइट आंसर कौन सा रहने वाला है। तो देखेंगे, बताते हैं आपको राइट आंसर कौन सा रहने वाला है। तो देखते हैं बच्चों इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा हमारा ऑप्शन नंबर साठ, ठीक है, 84% ये हमारा राइट आंसर रहेगा, चौरासी प्रतिशत हमारा राइट आंसर रहेगा बच्चों, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है बच्चों, किसी द्रव्य कण से संबद्ध तरंग फलन होता है, तो इसमें राइट आंसर क्या रहेगा बच्चों हमारा, इसमें बच्चों हमारा राइट आंसर क्या रहेगा जल्दी से बताएंगे सभी बच्चे। तो देखेंगे बच्चों इसमें जो हमारा राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर दा, ठीक है, ऑप्शन नंबर दा हमारा राइट आंसर रहेगा।
परिमित सतत, परिमित कामा सतत व एकल मानी, ठीक है, एकल मानी हमारा राइट आंसर रहेगा, ऑप्शन नंबर द हमारा राइट रहेगा, ठीक है बच्चों। अगर बच्चों हमारी वीडियो आपको पसंद आई हो तो कृपया करके लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, और अगर आप हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं, आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, जो कि हमारी आने वाली वीडियोस और नोटिफिकेशन जो है वो सबसे पहले आप तक पहुंचे। और बच्चों एक बात बता दें, वेरी Important Question रखे हैं इस वीडियो में, वेरी वेरी Important Question है, और आप पूरा देखिएगा इस वीडियो को, मजेदार वीडियो रहने वाली है, ठीक है। वेरी वेरी Important Question रखे गए हैं, और इसका जो है पीडीएफ हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है, वहां से आप पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आपको हिंदी इंग्लिश दोनों में मिलने वाली है, ठीक है बच्चों, पीडीएफ आपको हिंदी इंग्लिश दोनों में मिलने वाली है। वेरी वेरी Important Question है, ठीक है बच्चों। जय हिंद, मिलते हैं एक शॉर्ट ब्रेक के बाद।